हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे कह सकते हैं विभाग के बारे में जिसमें वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप लोग इच्छुक होंगे तो आप सबके लिए बहुत बड़ी कह सकते हैं वैकेंसी निकाली गई है। लेकिन ये आपके लिए थोड़ा सा ये दिक्कत होगा कि ये जो ज्वाइनिंग होगा ये आपको उत्तर प्रदेश में नहीं मिलेगा, ये आपको जो जॉब करना है ये दूसरे राज्य में जाना होगा। तो चलिए हम बात करते हैं विस्तार से, क्योंकि यहाँ पे समय जो कह सकते हैं कि जाया करना अच्छा नहीं होगा। तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले पोस्ट की बात या पद की बात, कितने पदों के लिए निकाला गया वैकेंसी। तो तीन हज़ार छः सौ पचास, छत्तीस सौ पचास पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और विभाग का नाम है डाक विभाग या पोस्ट ऑफिस समझ सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में ये निकाला गया है। और आपको नौकरी कहाँ करना होगा, तो ये नौकरी आपको महाराष्ट्र राज्य में करना होगा। उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड में कोई भी कहीं नहीं मिलने वाला, आपको सिर्फ महाराष्ट्र में ये जॉब करना होगा। और बहुत अच्छे अच्छे पदों के लिए निकाली गई है। तो चलिए हम बात करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा आपके लिए कि इसमें आपको कोई भी एग्ज़ाम नहीं देना होगा, आपको कोई भी एग्ज़ाम नहीं देना होगा। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है आपका मेरिट के आधार पे, कौन से मेरिट, कौन से जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो आपको सिर्फ हाई स्कूल पास होना चाहिए। ये नहीं कहा गया कि आप इंटर पास होइए, ग्रेजुएशन करिए, कुछ ऐसा नहीं कहा गया। बस आपका हाई स्कूल में जो नंबर होगा, परसेंटेज होगा, उसी के आधार पे, मेरिट के आधार पे ये निकाली गई है। अब तक का कह सकते हैं कि पोस्ट ऑफिस में सबसे बड़ी वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए हम बात करते हैं कि कब आपसे, कब कह सकते हैं इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन कर दी गई है, आप ऑनलाइन इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है कि भारतीय डाक ने महाराष्ट्र सर्किल के लिए भर्ती निकाली। इसका मतलब क्या होगा कि आपको जो जॉब करना है वो महाराष्ट्र में करना होगा, ये समझिएगा। ये नहीं कि सिर्फ महाराष्ट्र वाले भर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। महाराष्ट्र वाले तो भरेंगे ही भरेंगे, उसके साथ साथ बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, आसाम, जितने भी आसपास के राज्य हैं पूरे भारत में कोई भी राज्य का कोई भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकता है। ऐसा कोई बाध्यता नहीं है कि नहीं वही वाले भरेंगे। लेकिन जो जॉब की कंडीशन है वो आपको जॉब महाराष्ट्र में ही करना होगा, ये सबसे बड़ी कंडीशन है, ये समझिएगा। इसमें पोस्ट की मैं बात करूँ कौन-कौन से हैं, तो ब्रांच पोस्ट मास्टर है, असिस्टेंट से कह सकते हैं कि ब्रांच पोस्ट मास्टर है, ग्रामीण डाक सेवक है जो बांटते गांव-गांव या घर-घर जो पोस्ट आप कह सकते हैं कि होता है ना कि जो आपको पोस्ट आता है वो बांटा जाता है। तो कुल पदों की बात मैंने पहले की है, तो पदों की जो संख्या है वो तीन हज़ार छः सौ पचास, सबसे अधिक कह सकते हैं कि इतनी बड़ी वैकेंसी बिना एग्जाम के अभी तक कह सकते हैं कि नहीं निकाली गई थी, ये अब तक का सबसे बड़ा है। तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा और इसको इग्नोर मत करिएगा और फॉर्म को भर दीजिए, क्योंकि फॉर्म कल ही से एक नवंबर से फॉर्म भरा जा रहा है और लास्ट डेट आपका तीस नवंबर है। तो इसलिए आप इसको कह सकते हैं कि डेट को याद रखिएगा, नोट कर लिए कि हमको दो नवंबर हो चुका है। दो नवंबर से लेकर तीस नवंबर के बीच में कभी भी हमको फॉर्म भरना होगा, क्योंकि ये वैकेंसी कल ही आई है, तो इसलिए आप लोग इसको देर मत करिए।
अब बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन के बारे में कि क्या आपको मांगा गया है। तो यहाँ पे दिया गया है कि उम्मीदवार को दसवीं कह सकते हैं मैथ व इंग्लिश विषय के साथ पास अनिवार्य होना चाहिए। आप अगर हाई स्कूल का एग्जाम दिए होंगे तो कह सकते हैं कभी भी दिए हों, 2016 में दिए, 2018 में दिए, 2000 कह सकते हैं कि आप कभी भी एग्जाम हाई स्कूल का दिया होगा तो ये के लिए कह सकते हैं कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। बस आपका जो हाई स्कूल में नंबर होगा मेरिट के आधार पर आपका होगा। और यहाँ पर यह भी कहा गया कि उम्मीदवार दसवीं तक कह सकते हैं स्थानीय भाषा में, जैसे आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आपकी स्थानीय भाषा क्या है, हिंदी है, समझिएगा। तो हिंदी में आपको पढ़ा होना चाहिए। जैसे जिस राज्य के आप रहने वाले हैं, जैसे उत्तराखंड का वहाँ पे भी हिंदी होता है, बिहार का हिंदी है, तो ये समझिए कि जिस राज्य में जो ऑफिशियल भाषा होती है, स्टेट का जो ऑफिशियल लैंग्वेज होता है, वहाँ पे आपको ये भाषा अगर आप वहाँ से अध्ययन किए हैं तो आपके लिए ये फ़ायदा होगा, वरना आप नहीं इस फॉर्म को भर सकते हैं। आगे बात किया जाए कि एज की बात किया जाए कि कौन से एज वाले या कितनी आपकी एज होनी चाहिए आप इस फॉर्म को भरने के लिए, तो 18 साल से लेकर 40 साल। इसका मतलब क्या हो गया कि मिनिमम आपका 18 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 40 साल। और जो कैटेगरी का जो होता है ना कि छूट मिलता है, डिस्काउंट मिलता है, एससी के लिए अलग और एसटी के लिए ओबीसी वालों को मिलता है, तो ये चीज़ उस पर सब पे लागू होगा। तो आप लोग यहाँ पर देखिए दिया गया है कि एस सी को पाँच साल की छूट, ओबीसी को तीन साल की छूट, जो भी जिसको लागू होता है जिस राज्य में वो सब पे इस पर लागू होगा। तो आप लोग उसी के हिसाब से एज समझिए। और यहाँ पे ये भी कहा गया कि आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। कंप्यूटर का नॉलेज वही कहा गया कि साठ दिनों तक आपका का जैसे कुछ आपने कहीं पे भी आपने जैसे ट्रिपल सी कर लिया या कंप्यूटर में कोई भी आपके पास कोर्स होना चाहिए, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, वो आपको लगाना होगा। इसके बाद है चयन की प्रक्रिया क्या होगी। मैंने पहले बताया कि चयन में कोई भी आपका एग्जाम नहीं होगा, ये सबसे बड़ी बात होगी, आपका एग्जाम नहीं होगा। यहाँ पे दिया भी है कि कोई परीक्षा नहीं होगी, उम्मीदवारों का जो कह सकते हैं कि सिलेक्शन होगा वो मेरिट के आधार पर होगा, और कौन सा, तो दसवीं के आधार पे। अब देखिए यहाँ पे ये चीज़ कहा गया है कि मान लीजिए ए कोई राम है जो लड़का है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ एग्जाम्पल लेके, राम कोई ये लड़का है और बी कह सकते हैं जो श्याम है, समझिएगा। अगर राम ने कह सकते हैं कि हाई स्कूल में इक्यासी परसेंट मान लीजिए पाया है और कह सकते हैं कि श्याम ने कह सकते हैं कि अस्सी परसेंट पाया, लेकिन श्याम जो है ये इंटर किया है और राम ने सिर्फ हाई स्कूल किया है, तो ऐसा नहीं होगा कि श्याम को ले लिया जाएगा और राम को छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि बस यही बेस बनाया गया है कि आपके हाई स्कूल का जो नंबर होगा उसी के आधार पर देखा जाएगा। आप बी ए ई ए कुछ भी करें ना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, सिर्फ आपके पास हाई स्कूल का जो नंबर हो अधिक होना चाहिए और कंप्यूटर आपका साठ दिन के पास आपके पास नॉलेज होना चाहिए, बस यही इस पर मांगा गया है। तो चलिए और चीज़ों के बारे में बात करते हैं कि कहाँ पे आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ये सबसे बड़ी बात होगी। तो यहाँ पे देखिए ये दिया गया है, आप कह सकते हैं कि सरकारी रिजल्ट पे इसको नहीं भर सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है India post dot government dot in, यहाँ पे या दो वेबसाइट दिया गया है, आप वहाँ पे जाके सबसे पहले ऑफिशियल जो न्यूज़ आया उसको चेक करिए, क्योंकि मैंने पहले ही चेक कर चेक कराने के चेक करने के बाद ही इसको मैं बना रहा हूँ, क्योंकि मैं पहले ही किसी भी चीज़ को वीडियो बनाता हूँ तो सबसे पहले उसको चेक कर लेता हूँ कि सही है या जैसे होता ना कि फेक भी आ जाता है, तो ऐसा नहीं है।
जो भी आपको KLD CLASSES के माध्यम से दिया जाता है न्यूज़, सबसे पहले वो चेक किया जाता है कि सही या गलत, क्योंकि हम लोग भी कह सकते हैं कि स्टूडेंट है, आप जैसे लोगों की ही तरह हम लोग भी हैं, तो जब तक सेटिस्फाई नहीं होते तब तक कोई भी न्यूज़ नहीं बनता, चाहे एक दिन देरी हो या दो दिन देरी हो। तो इसके लिए हम लोग बहुत ही पहले से सतर्क रहते हैं। तो आप इसको इंडिया जो पोस्ट गवर्नमेंट डॉट इन या आपके चेक कर सकते हैं, मैंने अभी चेक किया है, और चाहे इस पर जाके आप भर सकते हैं। सबसे पहले आप वहाँ पर नोटिस अभी भी चल रहा है, वहाँ पर हेडलाइन जो चलता है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि महाराष्ट्र में जो आया है पोस्ट के लिए, वहाँ पर छत्तीस कह सकते हैं छत्तीस सौ पचास पोस्टों के लिए ये वैकेंसी आई हुई है। इसके बाद यहाँ पे देखिए दिया है कि अप्लाइड ऑनलाइन मोड में ही करना होगा। इस भर्ती के जरिए branch post master, BPM assistant branch post master और डाक सेवा की भर्ती निकाली गई है। तो ये थी हमारी कह सकते हैं कि आज की सबसे बड़ी वैकेंसी पोस्ट ऑफिस में छत्तीस सौ पचास पदों के लिए वैकेंसी निकाली है और बिना एग्जाम के, बस आपका मेरिट के आधार पर किया जाएगा। तो ये थी हमारी आज की सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन। तो इसी तरह से अगर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो क्या करना होगा, आज ही KLD CLASSES को Subscribe करना होगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जो भी दोस्त कह सकते हैं हाई स्कूल पास कर लिए हैं, कह सकते हैं चाहे दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार कह सकते हैं उन्नीस में या सोलह में, जब भी अट्ठारह में पास किए हों, किसी भी तरह से पास किए हों, उससे नहीं मतलब है, लेकिन अगर उनके पास ये क्वालिफिकेशन है और उनका नंबर अधिक है तो इस फॉर्म को वो ज़रूर भरें। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।